नमस्कार, आप देख रहे हैं next9spiritual, आपके साथ मैं हूं रीना। लक्ष्मी जी को धन की देवी बताया गया है। शास्त्रों में लक्ष्मी जी को सुख समृद्धि का कारक माना गया है। शुक्रवार का दिन लक्ष्मी जी का आशीर्वाद पाने के लिए शुभ बताया गया है। शुक्रवार का दिन है आज। इस दिन एक उपाय से लक्ष्मी जी की कृपा प्राप्त कर सकते हैं आप। लक्ष्मी जी की पूजा में कुछ चीज़ों का विशेष महत्व बताया गया है। हिंदू धर्म में शुभ कार्यों में shankh का प्रयोग विशेष फलदायी माना गया है, क्योंकि इसकी प्राप्ति समुद्र मंथन से हुई है। जब देवताओं और असुरों के बीच समुद्र मंथन हुआ तो समुद्र मंथन में 14 रत्न प्राप्त हुए थे, जिसमें से एक shankh भी था। शंखों में सबसे श्रेष्ठ dakshinavarti shankh को बताया गया है। समुद्र में जो भी shankh पाए जाते हैं वह अधिकतर वामावृत्ति होते हैं। वामावृत्ति शंखों का पेट बाईं तरफ खुला रहता है, जबकि दक्षिणावर्ती shankh का मुख दाईं तरफ होता है। शास्त्रों में इस shankh का एक कल्याणकारी और शुभ माना गया है। इसकी एक पहचान और भी बताई गई है, वो ये है कि इस shankh को कान पर लगाने से ध्वनि सुनाई देती है। dakshinavarti shankh को घर में रखा जा सकता है। घर में dakshinavarti shankh का होना शुभ माना गया है, लेकिन इस घर में रखने के कुछ नियम बताए गए हैं, उनका ध्यान रखना भी बहुत ज़रूरी है, तभी इसका पूर्ण लाभ प्राप्त किया जा सकता है। सर्वप्रथम लाल रंग का स्वच्छ वस्त्र लें। इसके बाद dakshinavarti shankh में गंगा जल भर दें। इसके बाद इस मंत्र का एक माला जाप करें, जो भी हम आपको बताने वाले हैं। ओम लक्ष्मी सहोदराय नमः मंत्र का जाप करने के बाद dakshinavarti shankh को लाल कपड़े में लपेटकर मंदिर में उचित स्थान प्रदान करें। शुक्रवार के दिन इस shankh की पूजा विशेष होती है। पूजा के बाद इसे बजाना चाहिए। पौराणिक मान्यता के अनुसार जिस घर में dakshinavarti shankh होता है उसके घर में लक्ष्मी जी का वास माना जाता है। ऐसे घर पर लक्ष्मी जी की विशेष कृपा बनी रहती है, आर्थिक संकट दूर होता है। shankh की ध्वनि नकारात्मक ऊर्जा को नष्ट करती है। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और हमारे आने वाले वीडियोस के अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।